दबा हुआ दांत वो दांत होता है जो हड्डियों और मसूड़ों से पूरी तरह बाहर नहीं आ पाता। इसे impacted teeth, अनइमर्ज्ड teeth या unerupted teeth के नाम से भी जाना जाता है। कारण नवजात अवस्था के दौरान ही दांत मसूड़ों से बाहर आने शुरू हो जाते हैं। इन्हें दूध के दांत या baby teeth कहा जाता है। दूध के दांत टूटने पर उसकी जगह परमानेंट दांत आते हैं। यदि कोई दांत बाहर नहीं आ पाता या केवल कुछ हिस्सों में बाहर आता है तो इसे दबा हुआ माना जाता है। सामान्यतः अक्ल दाढ़ Wisdom teeth ही दबे हुए दांत होते हैं। अक्सर अकल दाढ़ मसूड़ों से ठीक तरह नहीं निकलते तथा यह दबे रह जाते हैं, जिनके कारण इन्हें निकालना पड़ता है। दांत दबे हुए हैं तथा निकल पाने योग्य नहीं है, यह जानने के लिए दंत चिकित्सक पहले आपके मुंह की जांच और एक्सरे का परीक्षण करेंगे। दबे हुए दांतों के संक्रमण के कारण बगल के दांतों का नाश, resorption, मसूड़ों के रोग, cyst या ट्यूमर जैसी समस्याएं हो सकती हैं। जीवन में आगे आने वाली समस्याओं को टालने के लिए कई दंत चिकित्सक दबे हुए अकल दाढ़ को निकाल देते हैं, हालांकि वह भी दूसरे दांतों की तरह ही होते हैं। अधिकांश लोग बिना इनकी मदद के भी सामान्य रूप से खा सकते हैं और दांतों की स्वस्थ पंक्ति रख सकते हैं। दबे हुए दांतों के निम्नलिखित लक्षण हैं: दर्द, मुंह में संक्रमण, चेहरे में सूजन, मुंह के पिछले हिस्से में मसूड़ों में सूजन, PERICORONITIS। अकल दाढ़ को जड़ रूट्स बनने या कम से कम तीन चौथाई विकास हो जाने पर निकाला जाता है। यह सामान्यतः किशोरावस्था में होता है।